नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 15 फरवरी 2019 के current affairs में आपका स्वागत है। सबसे पहली न्यूज़ जो हम देखने वाले हैं वो है प्राइम मिनिस्टर जी झांसी उत्तर प्रदेश में जाने वाले हैं। तो वहाँ पे जा जाके जिन जिन प्रोजेक्ट्स को वो लॉन्च करेंगे, इनॉग्रेट करेंगे, जिन जिन का वो फाउंडेशन स्टोन रखेंगे, उसको हम देखेंगे। साथ साथ यूपी के मैप्स में हल्का फुल्का डिस्ट्रिक्ट का आइडिया लेंगे, यूपी के मैप की तरफ एक नज़र डालेंगे। फिर Vande Bharat Express को लॉन्च किया गया है, कल इनॉग्रेट हो रही है, पहला रन होगा इसका। इसके बारे में मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन फिर न्यूज़ में है तो मैंने इंक्लूड किया है इसे। WPI Inflation Figures आए हैं जनवरी 2019 महीने के, उसको देखेंगे। फिर minimum sugar price of minimum support price जो होगा शुगर का वो 2019-20 के लिए दो रुपए से बढ़ाया जाएगा। वो क्यों बढ़ाया जा रहा है उसकी बात करेंगे। फिर PARALLEL TAXI TRACK OPERATIONS क्या होते हैं, सिरसा एयरपोर्ट पे जो मिलिट्री एयरपोर्ट है वहाँ पे PARALLEL TAXI TRACK ऑपरेशन किया है एक ऑल वुमेन क्रू ने, तो वो क्या है डॉर्नियर एयरक्राफ्ट पे, उसके बारे में बात करेंगे। फिर Pradhan Mantri Shram Yogi Maan-Dhan, इसको इंटरिम बजट में अनाउंस किया गया था। इसको कल से, यानी कल से मतलब आज मैं 14 फरवरी को इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो 15 फरवरी से इसको लॉन्च किया जाएगा, तो इसके बारे में एक बार देखेंगे। फिर Cobra Gold Military Exercise क्या है, यूनाइटेड स्टेट्स और थाईलैंड मिलकर कंडक्ट करते हैं इसको। फिर गोवा का heritage musical instrument बनेगा Ghumot, तो Ghumot के बारे में देखेंगे। फिर Personal Laws Amendment Bill 2018, जिसमें लेप्रोसी से अफेक्टेड लोग के खिलाफ से जो डिवोर्स लिया जा सकता था, ऐसा होता था कि लेप्रोसी अगर किसी पर्सन को हो गया तो उस बीमारी के दम पे, उस बीमारी के बेसिस पे उस पर्सन से डिवोर्स लिया जा सकता था। तो इस चीज़ को डील करने के लिए इस Amendment Bill को लेके आया गया और बहुत सारी One Liner News भी देखेंगे। तो इसको शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अभी एक बहुत अनफॉर्चुनेट न्यूज़ आई है कुछ घंटों पहले कि पुलवामा में एक एसयूवी ने एक कॉन्वॉय था जिसमें हमारे बहुत सारे सीआरपीएफ जवान बैठ के जा रहे थे, उसमें टक्कर मार दिया। और कहा जा रहा था कि वो जो एसयूवी थी उसमें लगभग 300 किलो के एक्सप्लोजिव्स थे जो कि जो फटे हैं, और पूरी जो बस है जिससे टक्कर मारा था, जिस कॉन्वॉय को टक्कर मारा था उस एसयूवी में, वो पूरी एकदम आप कह सकते हो कि डिस्ट्रॉय हो गई और उसकी वजह से हमारे बहुत सारे सीआरपीएफ के जवान शहीद हो गए हैं। लगभग 44 जवान शहीद हो गए हैं हमारे। तो ये बहुत ही आप कह सकते हो सैड न्यूज़ है। और ये जो टेररिस्ट था जिसने इसको अटैक को कैरी आउट किया है, इसको जैश ए मोहम्मद से एफिलिएटेड माना जा रहा है। और, और दुख की बात यह है कि ये टेररिस्ट कश्मीर का ही था और उसी पुलवामा डिस्ट्रिक्ट का था जहां पे ये अटैक कैरी ऑन हुआ है। और एक तरीके से बहुत कोवर्डली अटैक है, क्योंकि ये जो सोल्जर्स थे जिन्होंने अपनी जान दी है, बिना किसी कॉम्बैट के इनकी जान चली गई। आप देखिए कि सोल्जर्स हमारे आप कह सकते हो कि सरहद पे जाके लड़ते हैं दुश्मनों के खिलाफ, तो कॉम्बैट में शहीद होते हैं। लेकिन यहाँ पे तो वो बेचारे कॉन्वॉय के अंदर बैठ के जा रहे थे और आपने सीधे ही बम फोड़ के, सीधे ही उस गाड़ी को उससे भिड़ा के इतना बड़ा ब्लास्ट कर दिया कि उनकी जान चली गई। तो एक तरीके से आप कह सकते हो कि एक कायरों वाला अटैक था हमारी आर्म फोर्सेस के ऊपर। तो अब इसके ऊपर और कौन-कौन सी स्टोरीज खुलेंगी, क्या-क्या एनालिसिस होती है और हमारी गवर्नमेंट का क्या रिस्पॉन्स होगा, ये कुछ दिनों में सामने आएगा। तो अब प्रधानमंत्री जी झांसी जा रहे हैं यूपी, तो वहाँ पे जाके सबसे पहले वो झांसी उत्तर प्रदेश में डिफेंस कॉरिडोर का फाउंडेशन स्टोन डालेंगे। अब देखिए, इंडिया को अगर डिफेंस प्रोडक्शन में सेल्फ रिलायंट बनाना है तो उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक अनाउंसमेंट की थी। उस अनाउंसमेंट में बोला गया था कि पूरे देश में दो डिफेंस कॉरिडोर बनाए जाएंगे। एक डिफेंस कॉरिडोर बनेगा तमिलनाडु में, दूसरा बनेगा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के डिफेंस कॉरिडोर में छह नोडल पॉइंट्स होंगे और उस छह नोडल पॉइंट्स में से एक नोडल पॉइंट झांसी होगा। तो इसी नोडल पॉइंट झांसी से इस डिफेंस कॉरिडोर का, जो कि उत्तर प्रदेश में बनेगा, उसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। उसके बाद ये 297 किलोमीटर लॉन्ग जो रेलवे का सेक्शन है झांसी खैरार का, उसको इलेक्ट्रीफाई किया जाएगा। अब मतलब डीजल फूक के ट्रेन नहीं चलाई जाएगी, इलेक्ट्रीफाई किया जाएगा। तो इलेक्ट्रिफिकेशन से फ़ायदा क्या-क्या होता है, देखिए इलेक्ट्रिसिटी से ट्रेन चलेगी, डीजल कम फूकेगा, नेचुरल गैस और ये जो आपकी green house gases, sorry natural gas नहीं बोलना चाहिए, जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं जैसे सी ओ टू हो गई, मीथेन हो गई, इनका जो एमिशन है वो कम होगा। इनका एमिशन कम होगा तो एनवायरनमेंट को नुकसान थोड़ा कम होगा। फिर west north inter region power transmission strengthening project बनाया जा रहा है, जिससे कहा जा रहा है कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश को अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई मिलेगा। अभी इधर एक बार हम लोग यूपी का मैप देख लेते हैं तो आपको झांसी फ्रेंड्स यहाँ पे नजर आ रहा है, देखिए ये रहा झांसी, मध्य प्रदेश की बाउंड्री पे है ये। उसके बाद वेस्टर्न उत्तर प्रदेश को बिजली देने की बात हो रही है इस प्रोजेक्ट के थ्रू। तो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में देख लेते हैं कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं। तो सहारनपुर हो गया, मुजफ्फरनगर हो गया, शामली हो गया, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, ठीक है, गौतम बुद्ध नगर, ये तो बिल्कुल ही नोएडा से अटैच हो गया, हापुड़, बुलंदशहर, मथुरा, अलीगढ़, हाथरस, आगरा, तो ये सब वेस्टर्न यूपी में आ गया फ्रेंड्स। तो ये मैप आपको बता देगा कि वेस्टर्न यूपी में क्या क्या आता है, फिरोजाबाद, एटा, ठीक है, तो हल्का फुल्का आपको आइडिया लग गया, जलाओ, उरई, फिर झांसी, तो ये सब आपका आ गया वेस्टर्न यूपी में, ठीक है। आप इस मैप को देख के हल्का फुल्का और आइडिया लगा सकते हैं इसके बारे में। फिर ये कहा गया है कि एक पहाड़ी डैम मॉडर्नाइजेशन प्रोजेक्ट है जो कि झांसी में धसान रिवर पे है। ये एक वाटर स्टोरेज डैम है, इसको इनॉग्रेट करेंगे हमारे प्रधानमंत्री जी।
फिर बुंदेलखंड रीजन में पाइप्ड वाटर स्कीम का फाउंडेशन स्टोन रखेंगे ताकि बुंदेलखंड रीजन जो कि सबसे ज़्यादा ड्रॉट अफेक्टेड रीजन है और बहुत सारा सूखा पड़ता है वहाँ पे, वहाँ पे पानी को अवेलेबल कराया जा सके रूरल एरियाज में। फिर कोच रिफर्बिशिंग फैक्ट्री झांसी में बनेगी, उसके लिए फाउंडेशन स्टोन रखा जाएगा। फिर झांसी मानिकपुर और भीमसेन खैरार जो रेलवे लाइंस हैं 425 किलोमीटर लंबी, उनको डबल किया जाएगा। डबल मतलब अभी सिंगल ट्रैक है उसको डबल ट्रैक किया जाएगा। तो डबल ट्रैक के चलते होगा ये कि मान लीजिए कभी वो सिंगल ट्रैक खराब हो जाता है तो जो फ्लो है, जो ट्रेन्स का जो रन है वो डिस्टर्ब नहीं होगा और ज़्यादा ट्रैफिक को कैटर कर पाएंगी वो रेलवे लाइंस। तो जो बुंदेलखंड रीजन की जो कनेक्टिविटी है वो और बढ़ जाएगी। फिर हम आते हैं Vande Bharat Express पे। इसके बारे में पहले भी आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे इसको 15 फरवरी सुबह न्यू दिल्ली से इनॉग्रेट करेंगे हमारे प्रधानमंत्री जी। पहले जाएंगे नई दिल्ली स्टेशन पे, वहाँ पे जाके ट्रेन का मुआयना करेंगे और वहाँ से उसको करेंगे इनॉग्रेट। तो ये जो इसका मैडन रन है, न्यू दिल्ली से जाएगी कानपुर, कानपुर से इलाहाबाद, इलाहाबाद से वाराणसी। कहा जा रहा है कि 8 घंटे में इस पूरे सफ़र को तय करेगी, जो कि बहुत एम्बिशियस चीज़ है फ्रेंड्स, क्योंकि नई दिल्ली से जो आपका लखनऊ तक का रास्ता है, जो कि कानपुर के पास है, अगर आप नई दिल्ली से कानपुर तक का रास्ता देंगे तो भी अच्छी अच्छी ट्रेनें 9-9 घंटे ले लेती हैं, और ये सीधे 2 स्टॉप के साथ वाराणसी पहुंचा देगी 8 घंटे में, तो बहुत फास्ट ट्रेन है। तो इंडिजीनियसली बिल्ट है, सबसे इंपॉर्टेंट ज़रूरी बात यह है इस ट्रेन के बारे में। इंजन लेस है और सेमी हाई स्पीड है। तो इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है कितनी है, 160 किलोमीटर पर आवर, जो कि बहुत ज़्यादा है। देखिए फ्रेंड्स, चाइना में और जापान में जो ट्रेन चलती हैं वो तीन तीन सौ, साढ़े तीन तीन सौ किलोमीटर की स्पीड पे चलती हैं। वहाँ की बात अलग है, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर अलग है, वहाँ पे रेलवे ट्रैक्स का मैनेजमेंट अलग है। इंडिया के रेलवे ट्रैक्स पे साढ़े तीन सौ किलोमीटर की ट्रेन का चलना बहुत मुश्किल है। और वो इसलिए मुश्किल नहीं है क्योंकि इंडिया उस तरीके की टेक्नोलॉजी नहीं ला सकती या फिर बाहर से नहीं मंगवा सकती, ऐसा नहीं है। इंडिया की जो कंडीशंस हैं, एम्बीवेलेंट कंडीशंस हैं, वो अभी इतनी हाई स्पीड की परमिशन नहीं देते, इसलिए धीरे धीरे इस चीज़ को आगे बढ़ाया जा रहा है। और अभी जो ट्रेन लॉन्च की गई है उसकी जो हाईएस्ट स्पीड है वो है 160 किलोमीटर पर आवर। दिल्ली से बनारस के बीच में ट्रेवल करेगी। इसको ट्रेन 18 भी बोलते हैं। इसको बनाया किसने है? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने बनाया है 18 महीने में। तो याद रखिए, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में बनाया है, 18 महीने में बनाया है। मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर है। दिल्ली से बनारस के बीच में, कानपुर इलाहाबाद उसका स्टॉप होगा। 100% मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट है। और कहा जाता है कि जितने कॉस्ट पे इसको बनाया गया है, अगर ऐसी ट्रेन को इंपोर्ट किया जाता ना तो दुगने कॉस्ट पे वो इंपोर्ट होती। तो GPS based passenger information system भी है इसमें, और बायो टॉयलेट्स को लेके आया गया है ताकि पानी की वेस्टेज को हम कम कर सकें।
और बायो टॉयलेट्स कैसे काम करती हैं ये एक अलग टॉपिक है, उसको कभी और देखेंगे। मतलब पानी का यूज़ उसमें नहीं होता है, मतलब मॉलिक्यूल्स माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को लाके वो उस फेकल मैटर पे अपना रिएक्शन करके उसको डिस, आप कह सकते हो कि ब्रेक डाउन करके उसको डिस्पोज कर सकते हैं अच्छे से। फिर हम होलसेल प्राइस इंडेक्स के इन्फ्लेशन फिगर्स की बात करेंगे। देखिए जनवरी 2019 के ये होलसेल प्राइस इंडेक्स के फिगर्स रिलीज हो गए हैं और कहा गया है जनवरी 2019 में जो डब्ल्यूपीआई था वो था 2.76%, जो कि पिछले 10 महीने में सबसे कम है। तो जब इसका रीज़न की बात आती है कि इतना कम डब्ल्यूपीआई हो गया, तो कहा जा रहा है कि देखिए मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स के प्राइसेस भी गिरे हैं और फ्यूल और फूड आइटम्स के प्राइसेस भी सॉफ्टन हुए हैं, थोड़े गिरे हैं। और ये बोला जा रहा है कि जो 2.76% का इन्फ्लेशन है जनवरी 2019 में काफ़ी कम है। क्यों कम है? क्योंकि जनवरी 2018 में इन्फ्लेशन 3.02% था और दिसंबर 2018 में 3.8% था। अब सवाल आता है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स को कौन कंप्यूट करता है? तो ये कंप्यूट करता है office of the economic adviser in ministry of commerce and industry, government of India. पहले क्या होता था कि 2012 से पहले की बात अगर की जाए तो ये जो होलसेल प्राइस इंडेक्स के जो फिगर्स थे ना, प्राइमरी आर्टिकल्स के लिए और फ्यूल ग्रुप के लिए, ये वीकली बेसिस पे आया करते थे। अब ये प्राइमरी आर्टिकल्स का वेटेज कितना है, फ्यूल का वेटेज कितना है, मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स का वेटेज कितना है, ये हम अगली स्लाइड में देखेंगे। तो 2012 से पहले प्राइमरी आर्टिकल्स फ्यूल ग्रुप के लिए ये जो रिपोर्ट आती थी डब्ल्यूपीआई की, ये हर वीक के लिए आती थी। फिर 2012 में इस प्रैक्टिस को बदल दिया गया और कहा गया कि अब ये मंथली आएगी। उसके बाद पहले यानी 2017 से पहले जो बेस ईयर था डब्ल्यूपीआई को कैलकुलेट करने का वो था 2004 और 5। फिर 2017 में इसको चेंज करके 2011-12 कर दिया गया। यानी अब 2017 से डब्ल्यूपीआई को कैलकुलेट करने के लिए बेस ईयर क्या है, 2011-12। उससे पहले क्या था, 2004-5। अब हम बात करेंगे कि डब्ल्यूपीआई की वेटेज की। तो देखिए सबसे पहले इसमें हम बात करेंगे प्राइमरी आर्टिकल्स की, जिसमें आपका जो वेटेज है वो 22.62% है। तो उसमें फूड आर्टिकल्स आते हैं जैसे कि मेज़ हो गया, रागी, बाजरा, एग, कॉफ़ी, बार्ले, मूंग, मसूर। फिर नॉन फूड आर्टिकल्स भी आते हैं जैसे soybean, raw jute, raw silk. अब रॉ जूट रॉ सिल्क को तो आप खा नहीं सकते, रॉ रबड़ किसी चीज़ का खाने के लायक तो है नहीं, फ्लोरिकल्चर। तो ये हो गया आपके नॉन फूड आर्टिकल्स। मिनरल्स में आ जाएंगे zinc concentrate, sillimanite, copper concentrate, limestone, lead concentrate और क्रूड पेट्रोलियम और नेचुरल गैस भी इस प्राइमरी आर्टिकल्स में आता है। टोटल वेटेज बाईस पॉइंट बासठ परसेंट। फ्यूल और पावर की अगर आप बात करोगे तो उसका वेटेज है तेरह point one five percent, thirteen point one five percent. उसमें कोल भी है, मिनरल ऑयल भी है और इलेक्ट्रिसिटी भी आती है इसमें।
और मैन्युफैक्चर्ड प्रोजेक्ट्स का जो वेटेज है वो सबसे ज़्यादा है, वो 64.23% है। तो प्राइमरी आर्टिकल कोई भी हो उससे जो बन के निकला फाइनल मैन्युफैक्चर्ड प्रोजेक्ट उसमें ये सब आ जाएगा मैन्युफैक्चर्ड प्रोजेक्ट्स। तो 64.23% है ये। इसमें मैन्युफैक्चर ऑफ फूड प्रोडक्ट्स भी है, बेवरेजेस भी है, टेक्सटाइल भी है, हर तरीके के प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चर होते हैं वो आपके मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स के अंदर आ जाएंगे। फिर हम बात करेंगे minimum support price for sugar को बढ़ा के 29 से 31 किया जाएगा 2019-20 के लिए। देखिए minimum sugar, minimum support prices को अगर आपको अल्टर करना है, बढ़ाना है, तो जो commission for agriculture cost and prices होता है CACP, वो पहले रिकमेंड करता है कि हाँ भाई एमएसपी को आप इतने से इतना करिए, और उसको अप्रूवल कौन देता है? Cabinet committee on economic affairs. तो अभी ही सरकार ने ये ऐलान कर दिया है कि 2019-20 में हम एमएसपी को बढ़ाएंगे, और ऑब्वियस सी बात है कि अभी ऐलान इसलिए कर रहे हैं ताकि बाद में इसका उनको फायदा मिल सके जब इलेक्शन आएगा। तो 29 से 31 किया जाएगा इसका। और इसको किया क्यों जा रहा है? ताकि जो शुगर मिल्स हैं उनको कुछ फाइनेंशियल लेवरेज दिया जा सके, ताकि उनके पास ये पैसा आ सके कि वो आगे शुगर केन फार्मर्स को पैसा दे सके। क्योंकि जब एमएसपी बढ़ जाएगा शुगर को बेचने का, तो ऑब्वियस सी बात है जो शुगर बेच रहा है, जैसे शुगर मिल्स शुगर बेच रही है, तो उनको पैसा ज़्यादा मिलने लगेगा। जब उनको पैसा ज़्यादा मिलने लगेगा तो शुगर केन फार्मर्स को पैसा ज़्यादा दे पाएंगी। फिर हम बात करेंगे PARALLEL TAXI TRACK OPERATIONS की। अभी क्या है कि वेस्टर्न एयर कमांड जो है ना इंडियन एयरफोर्स का, वहां पे ऑटर्स करके एक स्क्वाड्रन है, उसमें एक फुल वुमेन क्रू ने, फुल वुमेन मतलब इसमें सारे जो आपके फाइटर पायलट्स थी जिसने भी पूरा ऑपरेशन में भाग लिया वो सब वुमेन थी। तो उन्होंने डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट जिसकी पायलट थी स्क्वाड्रन लीडर कमलजीत कौर और जिनकी को पायलट थी स्क्वाड्रन लीडर राखी भंडारी, इन्होंने एक successful parallel taxi track landing की है और टेक ऑफ किया है सिरसा में। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वेस्टर्न एयर कमांड, उसके बाद स्क्वाड्रन कौन सा, ऑटर्स, फिर नाम स्क्वाड्रन लीडर कमलजीत कौर और राखी भंडारी, और इन्होंने टेक ऑफ किया है और लैंडिंग की है सिरसा में। अब ये PARALLEL TAXI TRACK OPERATION होते क्या है, देखिए फ्रेंड्स, नॉर्मली आप एयरपोर्ट पे देखोगे तो एक मेन रनवे होता है और उससे थोड़ा दूर पे एक छोटा सा रनवे होता है। तो वो छोटा सा रनवे इसलिए बनाया जाता है कि मान लीजिए कि अगर मेन रनवे किसी रीजन की वजह से अवेलेबल नहीं है, और वो रीजन ये हो सकता है कि मान लीजिए अगर जंग छिड़ गई तो जंग के टाइम पे जो प्लेन्स हैं वो उड़ ना सके या लैंड ना कर सके, तो इसलिए जो एनिमी के प्लेन्स हैं ना वो सबसे पहले टारगेट करेंगे आपके लैंडिंग रनवे को। तो अगर मान लीजिए मेन रनवे डिस्ट्रॉय हो जाता है और एनिमी उसको डिस्ट्रॉय कर देती है, तो उसके साइड में एक टैक्सी रनवे होता है जहां से प्लेन को उड़ाया जा सके और वहां पर लैंड किया जा सके। लेकिन उस टैक्सी रनवे से प्लेन को उड़ाना और लैंड करना मुश्किल होता है, क्योंकि फ्रेंड्स उसके रास्ते में बहुत सारे ऑब्स्ट्रक्शंस भी आते हैं। ऑब्स्ट्रक्शंस मतलब वो चीज़ों के काफ़ी पास होता है, ठीक है, और तो उसके मतलब वहाँ पे जो लैंड कराना और वहाँ से टेक ऑफ कराना बहुत मुश्किल होता है, साथ साथ वो बहुत छोटा होता है, तो मार्जिन ऑफ एरर वहाँ पे बहुत कम होता है। हल्की सी गलती में भी टेक ऑफ या लैंडिंग में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये एक ऑपरेशन हुआ है PARALLEL TAXI TRACK OPERATION Sirsa में। फिर ये जो Pradhan Mantri Shram Yogi Maan-Dhan जो स्कीम थी, इसको कल पंद्रह, आज मतलब पंद्रह फरवरी से इसको लॉन्च किया जा रहा है। इसको इंटरिम बजट में अनाउंस किया गया था। अब देखते हैं इसमें है कौन कौन। तो भाई इसमें होम बेस्ड वर्कर्स हैं, स्ट्रीट वेंडर्स हैं, मिड डे मील वर्कर्स हैं। ध्यान दीजिएगा ये जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि जब मैं इसको आगे कनेक्ट करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर हेड लोडर्स हैं, ब्रिक क्लिम वर्कर्स हैं, कॉबलर्स हैं, रैक पिकर्स हैं, डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, वॉशरमैन है, रिक्शा पुलर है, लैंडलेस लेबर्स हैं, ओन अकाउंट वर्कर्स हैं, एग्रीकल्चर वर्कर्स हैं, construction workers, beedi workers, handloom workers, leather workers, audio visual workers, similar other occupations. यानी वो इस तरीके के लोग जिनकी जो इनकम है महीने की वो पंद्रह हज़ार रुपये तक की है या उससे कम है, उससे ज़्यादा नहीं है, और अगर वो अट्ठारह से चालीस की एज ग्रुप में आते हैं तो वो इस स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। एक शर्त क्वालिफाई होनी चाहिए कि वो new pension scheme, employ state insurance corporation scheme या फिर employ provident fund organisation scheme के अंदर ना आते हों, साथ साथ वो इनकम टैक्स ना पे करते हों। तो अब जो पर्सन ये जो कॉबलर जैसे काम करके और ये स्ट्रीट वेंडर जैसे काम करके अगर पंद्रह हज़ार रुपये से कम कमा रहा है तो इनकम टैक्स वो क्या खाक भरेगा, उसके पास इतना पैसा ही नहीं है। अब देखिए, तो इनकम टैक्स वाली चीज़ को हटा दीजिए। यहाँ पे न्यू पेंशन स्कीम ज़्यादातर गवर्नमेंट सर्वेंट्स के पास है और बाकी लोग जो जो थोड़े बहुत एफ्लुएंट है वो उसे ले लेते हैं। ईपीएफओ उसको साइड करते हैं। State employ state insurance corporation, देखिए employ state insurance corporation scheme के बारे में मैंने आपको बताया था। एक ईएसआईसी एक्ट आया था उन्नीस सौ अड़तालीस में, जिसके अंदर में एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन बनाया गया था और अब लेटेस्ट चेंजेस के साथ बोला गया है कि इक्कीस हजार तक की कमाई करने वाले लोग इसमें कवर होते हैं। लेकिन ये वो लोग होंगे जो किसी एक इंडस्ट्रियल स्टैब्लिशमेंट में काम कर रहे हैं, कोई भी ऐसी स्टैब्लिशमेंट जहां पे दस लोग से ज्यादा काम कर रहे हैं, वो सब इस ईएसआईसी के अंदर आ जाएंगे, बशर्ते प्रीमियम देते रहे four point five seven five percent employer और one point seven five percent employee. लेकिन अब अगर आप बात करोगे इस टाइप के लोगों की, जैसे कि हैंडलूम वर्कर्स हो गए, रिक्शा पुलर हो गए, ब्रिकलिन जो भट्टी में काम कर रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, किसी के घर में जाके झाड़ू पोछा बर्तन कर रहे हैं, ठीक है, रैक पिकर्स हैं, गंदगी उठा रहे हैं सड़कों से, कॉबलर है, जूते सी रहे हैं, तो हेड लोडर्स हैं, जाके जगह जगह पे ईंटें सर पे ढो रहे हैं। तो इस तरीके के लोग ज़रूरी नहीं है कि किसी इंडस्ट्रियल स्टैब्लिशमेंट में काम करते हो। तो इस तरीके के लोगों को भी किसी तरीके की एक आप कह सकते हो पेंशन स्कीम की ज़रूरत है और उन्हीं के लिए ये Pradhan Mantri Shram Yogi Maan-Dhan स्कीम को लेके आया गया है। यानी जो लोग इन स्कीम से कवर नहीं है, एनपीएस, ईपीएफओ, ईएसआईसी, उनको यहाँ पे कवर कर लिया जाएगा।
और कहा जाएगा कि कम से कम इन लोगों को 60 साल के बाद तीन हज़ार रुपये पर मंथ की पेंशन मिलेगी। फिर अगर मान लीजिए पेंशन के मिलने के टाइम पे जिसको पेंशन मिल रही थी अगर वो पर्सन ख़त्म हो जाता है तो उसको फैमिली पेंशन मिल रही थी, तो अगर वो ख़त्म हो जाता है तो उसकी वाइफ को उसकी फैमिली पेंशन का पचास परसेंट मिल जाएगा। कि मान लीजिए वो ख़त्म हो जाता है और उसको तीन हज़ार रुपये पर मंथ मिल रहे थे पेंशन, तो उसके ख़त्म होने के बाद उसकी वाइफ को इसका पचास परसेंट यानी पंद्रह सौ रुपये की पेंशन महीने की मिलती रहेगी और केवल उसकी वाइफ को मिलेगी। अगर वाइफ की डेथ हो जाती है उसके बाद कोई पेंशन नहीं मिलेगी। तो फैमिली पेंशन पहले सब्सक्राइबर को जिसने उस प्लान को लिया है, और जब वो ख़त्म हो जाएगा तो उसकी वाइफ को। उसके बाद अगर मान लीजिए बेनिफिशियरी प्रॉपर कंट्रीब्यूशन दे रहा था इस स्कीम में और किसी वजह से उसकी मृत्यु हो जाती साठ साल से पहले, तो उसके बाद उसके बाद उसकी वाइफ के पास भी एक ऑप्शन होगा कि वो उसके कंट्रीब्यूशन को लगातार भरते रहे और साठ साल के बाद उस कंट्रीब्यूशन को भरने का उसी पेंशन का फायदा उठाए। ठीक है, यानी कि मान लीजिए एक मेल पर्सन था और वो मेल पर्सन रेगुलरली अपनी महीने की इंस्टॉलमेंट दे रहा था, लेकिन साठ साल की उम्र से पहले उसकी मृत्यु हो गई, वो पेंशन का लाभ नहीं उठा पाया, तो जो उसकी वाइफ होगी वो उसके जो ड्यूज है वो हर महीने भर के उस पेंशन का लाभ उठा सकती है साठ साल के बाद। ठीक है, फिर अगर वो ऐसा नहीं करना चाहती तो उसको एग्जिट और विड्रॉल की जो कंडीशंस हैं उसके हिसाब से उसको स्कीम को छोड़ना पड़ेगा। एग्जिट और विड्रॉल की कंडीशंस डिटेल में PIB साइट पे दे रखी हैं, उनको मैंने यहाँ कवर नहीं किया है। साथ साथ अलग अलग एज ग्रुप, 18 से 40 के एज ग्रुप के लोग इसमें एलिजिबल हैं, तो 18 से शुरू करते हुए 18, 19, 20, 21, 22 इस उम्र के लोगों को पर मंथ कितना कंट्रीब्यूट करना है उसका डाटा भी PIB की वेबसाइट पे आज देख रखा दे रखा है, आप जाके एक बार देख लें। इसमें पैसा दिया कैसे जाएगा कि जो जनधन अकाउंट होगा पर्सन का उससे ऑटो डेबिट हो जाएगा पैसा, अपने आप हर महीने वहां से कट जाएगा और वहां से कटने के बाद गवर्नमेंट उतना ही पैसा उसके पेंशन अकाउंट में डालेगी और उसको ये पेंशन 60 साल की उम्र में मिलना शुरू होगी। इस पेंशन में अगर लोगों को एनरोल करना है तो सबसे बेस्ट तरीका क्या है, कम्युनिटी सर्विस सेंटर के थ्रू वो एनरोल कर सकते हैं। कम्युनिटी सर्विस सेंटर गांव-गांव में डिजिटली लोगों को कन्वर्ट करते हैं गवर्नमेंट की सर्विसेज से। ये तो मैंने आपको बहुत पहले वीडियोस में बता ही रखा है ये कम्युनिटी सर्विस सेंटर कैसे काम करते हैं। ठीक है, उसके बाद मान लीजिए कोई एक पर्सन अपने मंथली इंस्टॉलमेंट में डिफॉल्ट कर रहा है, ठीक से नहीं भर रहा है, तो बाद में वो अपने सारे पेंडिंग ड्यूज को भर सकता है कुछ ऐसी पेनाल्टी के साथ जो गवर्नमेंट चाहे तो लगाए और चाहे ना लगाए। और जितने भी लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के, employ provident fund organisation, employ state insurance corporation के जो ऑफिसेस होंगे ना, वो लोगों को इस बारे में जानकारी देंगे कि कैसे लोग इस स्कीम में, इस पेंशन स्कीम में अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। उनको फैसिलिटेट करेंगे, उनको बताएंगे कि आप किस तरीके से इस स्कीमों में इनरोल करिए, क्योंकि देखिए ये स्कीम गरीबों के लिए है और गरीबों के पास नॉलेज कम होती है, तो ये नॉलेज देना किसका काम है, L I C, E S I C, E P F O, इनका काम है।
फिर एक Cobra Gold Military Exercise आई है, ये आपकी यूनाइटेड स्टेट्स और थाईलैंड के बीच में एक मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज है। मल्टीनेशनल मतलब बहुत सारे नेशन इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। ऑब्वियसली ये इसका थर्टी एट्थ एडिशन है और इस साल हुई कहाँ है? Northern Thai province of Phitsanulok, यानी फिटसेनुलोक की एक जगह है, कौन सी कंट्री में? थाईलैंड में, जहां पे एक्सरसाइज हुई है। तो एशिया पैसिफिक की largest regional multinational military exercise है, थाईलैंड में होती है हर साल। थाईलैंड और अमेरिका का इनिशिएटिव है। और थाईलैंड के लिए, सॉरी अमेरिका के लिए थाईलैंड इंपॉर्टेंट है क्योंकि थाईलैंड की लोकेशन बहुत स्ट्रेटेजिक है फ्रेंड्स, उसका southern end Strait of Malacca के बहुत पास है। अगर हमारे इंडिया की बात करोगे तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास सबसे ज़्यादा हमारे पास कौन सी चीज़ है, वो है हमारे अंडमान और निकोबार आइलैंड्स, खास करके निकोबार आइलैंड्स, जो कि उसका साउदर्न मोस्ट पॉइंट है इंदिरा पॉइंट, जहाँ पे एक लाइट हाउस टावर है। वो टावर जो भी स्ट्रेट ऑफ मलक्का की तरफ शिप्स जा रहे होते हैं उनको रास्ता दिखाता है, लाइट दिखाता है, डायरेक्शन दिखाता है। ठीक है, मलेशिया जा रहे हो, स्ट्रेट ऑफ मलक्का की तरफ जा रहे हो, तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का की लोकेशन को एक बार आप जाके देखिए मैप में। फिर Cobra Gold Military Exercise का जो पहली बार हुई थी उन्नीस सौ बयासी में हुई थी, 1982 में, हेडक्वार्टर बैंकॉक थाईलैंड में है। 2016 में इंडिया ने पहली बार पार्टिसिपेट किया, चाइना ने 2015 से पार्टिसिपेट करना शुरू किया था। फिर गोवा का नया हेरिटेज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट किसे बनाया जाएगा? Ghumot को बनाया जाएगा। ये एक इंडिजीनियस अर्दन ड्रम है, आप देख सकते हैं पॉट टाइप का, ड्रम टाइप का है, उसके ऊपर एक चमड़े का कवर लगा रखा है। कहा जाता है कि जो चमड़े का कवर ऊपर लगा है ना, ये मॉनिटर लिजर्ड की स्किन से बना हुआ है, लेकिन अब मॉनिटर लिजर्ड की स्किन से इसको नहीं बनाया जा रहा है, अब कहा जा रहा है कि इसको गोट की स्किन से बनाया जा रहा है। तो इस Ghumot को हेरिटेज इंस्ट्रूमेंट ऑफ गोवा कहा जाएगा। ये आपका कंट्रोवर्शियल इसलिए था क्योंकि पहले इसको मॉनिटर लिजर्ड की स्किन से बनाया जाता था, इसके ऊपर के इस ढक्कन को देखिए, ये जो ढक्कन ऊपर लगा हुआ है, तो मॉनिटर लिजर्ड की स्किन से इसे बनाया जाता था। लेकिन अब जो बन रहे हैं, अब वो गोट की स्किन से बन रहे हैं, मॉनिटर लिजर्ड की स्किन से नहीं बन रहे हैं। अब ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है फ्रेंड्स क्योंकि देखिए साफ साफ बोला गया है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर जिन जिन भी स्पेशीज का नाम है उनको आप मार नहीं सकते, उनको स्पेशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी गवर्नमेंट। और ये जो मॉनिटर लिजर्ड है ना, ये इस वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में आता है। ठीक है, अब शेड्यूल वन में आता है नहीं आता है ये एक बार आप चेक कर लीजिए, पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में आप देखिएगा तो उसमें साफ साफ ये मॉनिटर लिजर्ड को दे रखा है। और गोट को उतनी प्रोटेक्शन नहीं दी गई। देखिए गोट को तो आए दिन लोग मटन बना के खा जाते हैं, मटन गोट का ही मीट होता है तो उसको तो वैसे ही काट के सब खा रहे हैं, तो वो तो है नहीं शेड्यूल में, उसको पास प्रोटेक्शन तो है नहीं। ठीक है, तो उसके स्किन से इस अर्दन पॉट का ढक्कन बनाया जा रहा है। और ये जो आपका Ghumot है ना, ये गणेश चतुर्थी की आरती में बहुत इस्तेमाल होता है। फिर एक चीज़ आई है Personal Laws Amendment Bill 2018। ये क्या है कि भाई पहले लेप्रोसी के नाम की जो बीमारी होती थी ना, उसके बेसिस पे आप डाइवोर्स ले सकते थे। अब खासकर ये बोला गया है कि लेप्रोसी बीमारी के बेसिस पे आप डाइवोर्स नहीं ले सकते। तो जो Personal Laws Amendment Bill है ये इसीलिए लेके आया गया है, पार्लियामेंट ने इसको पास भी कर दिया है। और जब इसके पास होने के बाद जब प्रेसिडेंट का इसको एसेंट मिल जाएगा तो पांच Personal Laws को अमेंड कर दिया जाएगा इसमें, जो कि है Hindu Marriage Act 1955, Dissolution of Muslim Marriages Act 1939, Divorce Act for Christians 1869, Special Marriage Act 1954 and Hindu Adoption and Maintenance Act 1956। अब इनमें से ये बोल दिया जाएगा कि leprosy is not a valid ground for divorce. इससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें पहले भी हो सकती हैं, जैसे कि 2008 में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने बोला था कि भाई Personal Laws में और जो भी लेजिस्लेशन बनाए हैं सरकार ने, जो भी कानून नियम बने हुए हैं, उसमें ये जो लेप्रोसी के खिलाफ जो बायस कर रखा है ना अपने लोगों के खिलाफ, जो लेप्रोसी सफ़र कर रहे हैं वो गलत है, आप उन्हें चेंज करिए। फिर 2010 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया, अडॉप्ट किया। वो रेजोल्यूशन था elimination of discrimination against persons affected by leprosy and their family members. और इस रेजोल्यूशन को इंडिया ने साइन भी किया और रेटिफाई भी किया। तो ऑब्वियस ही बात है, अपने डोमेस्टिक लेजिस्लेशन के थ्रू उसको आपको एक्सपेक्टेशंस को मीट भी करना है, तो ये लेके आया गया है। फिर twentieth law commission of India ने 256 रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट का टाइटल था eliminating discrimination against persons affected by leprosy. तो फिर से यहाँ पे बोला गया कि भाई लेप्रोसी अफेक्टेड पर्संस के लिए कुछ किया जाए। और फिर सुप्रीम कोर्ट 2014 में साफ साफ सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट से कहा कि आप वो सारे स्टेप्स लीजिए जिससे लेप्रोसी अफेक्टेड पीपल का रिहेबिलिटेशन हो सके और उनको मेन स्ट्रीम में मिलाया जा सके, इस स्टिग्मा की वजह से उनकी लाइफ हेल ना करी जाए। तो ये जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के लॉज बने थे ना फ्रेंड्स, ये तब बने थे जब जो लेप्रोसी था ना उसका इलाज नहीं ढूंढा गया था और लेप्रोसी को बहुत स्टिग्मेटाइज किया गया इंडियन सोसाइटी में। जिन लोगों को भी लेप्रोसी की बीमारी हो जाती है उनको बहुत ही घृणा से देखा जाता है और उसकी वजह से एक तो वो फिजिकली वैसे ही परेशान है, उसके बाद उनको मेंटल टॉर्चर। तो इस चीज़ को बंद करने की बहुत खास ज़रूरत थी। और अब तो मल्टी ड्रग थेरेपी आ गई जिससे टाइम पे लेप्रोसी को क्योर किया जा सकता है। ये क्रॉनिक इन्फेक्शियस डिजीज है, एक से दूसरे को हो सकता है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री की वजह से होता है। ये स्किन को अफेक्ट करता है और नर्व सिस्टम को अफेक्ट करता है। अगर टाइम को इसको नहीं पकड़ा गया तो ये नर्व सिस्टम को अफेक्ट करके परमानेंट डिसेबिलिटी लेके आ सकता है। लेकिन अब इसको क्योर करना उतना मुश्किल नहीं रह गया है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट अच्छे खासे हो चुके हैं, टाइमली ट्रीटमेंट से नर्व डैमेज को रोका जा सकता है लेप्रोसी में।
आगे चलते हैं, कुछ One Liner News देख लेते हैं friends. Vice admiral S N Ghormade ji ने chief of the staff eastern naval command का चार्ज संभाला है विशाखापट्टनम में। फिर रिपब्लिक ऑफ मैसेडोनिया का ऑफिशियल नाम of Republic of North Macedonia हो गया है और अब वो नाटो का मेंबर बन सकता है। देखिए ये इशू को मैंने पहले का current affairs में कवर किया है, आपने अगर देखी है रेगुलरली मेरे current affairs की वीडियो तो आपको पता होगा। देखिए ग्रीस मैसेडोनिया एक टाइम पे दोनों ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा थे। Ottoman empire world war one में हार गया, उसके बाद सारी कॉलोनियल कंट्रीज ने ऑटोमन एम्पायर की टेरिटरीज को अपने अपने में बांट लिया। अब जो अलेक्जेंडर था वो ग्रीस का था, उसको किंग ऑफ मैसेडोन उसके एक टाइटल्स में था। अब अगर आप ग्रीस और मैसेडोनिया की लोकेशन देखेंगे, यहाँ पे मैंने मैप इसलिए नहीं इंक्लूड किया है फ्रेंड्स क्योंकि मैंने अपने पहले की वीडियो में इस टॉपिक को कवर किया है, तो आप जाके वहां पे देखिए आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पे कवर करने लगूंगा वीडियो फालतू लंबी खींचने लगेगी और एक टॉपिक को मैं बार बार रिपीट करना पसंद नहीं करता। तो ग्रीस नीचे की तरफ है, ऊपर की तरफ आपका मैसेडोनिया आता है। बहुत दिन से ग्रीस मैसेडोनिया का नाटो में आने का रास्ता ब्लॉक कर रहा था। देखिए ग्रीस नाटो और यूओ ईयू यूरोपियन यूनियन दोनों का मेंबर है, तो ग्रीस के पास वीटो है कि वो किसी को भी नाटो और ईयू ज्वाइन करने से रोक सकता है। तो ग्रीस बहुत दिन से मैसेडोनिया को नाटो ज्वाइन करने से रोक रहा था, लेकिन अब जब इन दोनों के बीच में एक फॉर्मल एग्रीमेंट हो गया है और जो मैसेडोनिया का नाम अब नॉर्थ मैसेडोनिया हो गया है, तो ग्रीस ने रेटिफाई कर दिया है कि हाँ भाई अब आप मैसेडोनिया को नाटो का मेंबर बना सकते हो। अब तक ग्रीस ही उसको ब्लॉक कर रहा था बनने से। और ग्रीस ऐसा क्यों कर रहा था? क्योंकि जो नॉर्दर्न ग्रीस का जो एरिया है ना उसको वो लोग मैसेडोनिया बोलते हैं। तो अब मैसेडोनिया कंट्री ने, रिपब्लिक ऑफ मैसेडोनिया ने अपना नाम बदल के रिपब्लिक ऑफ नॉर्थ मैसेडोनिया कर लिया है। फिर एक एक्सरसाइज टॉपची हुई है जिसमें जो अपने हमारी इंडियन आर्म फोर्सेस नेवी है और जो एयरफोर्स है वो मिल के अपनी फायर पावर को डिस्प्ले करेंगे। तो यहाँ पे आर्टिलरी फायर पावर को डिस्प्ले किया गया है, अल्ट्रा लाइट होविट्सर से स्वाथी वेपन लोकेटिंग रडार का इस्तेमाल किया गया है। दियोलली कैंप नासिक के पास ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई है। Rocket, surveillance instruments, target acquisition radars, remote piloted aircraft, missile, hitech equipment, gun fire सबका प्रदर्शन किया गया है इस एक्सरसाइज टॉपची में। इंपॉर्टेंट क्या है, हुई कहाँ है? दियोलली कैंप नासिक के पास। और फिर एक final news friends, Sushil Chandra ji जो अब तक central board of direct taxes के चेयरमैन थे, उनको अब इलेक्शन कमिश्नर बना दिया गया है। लोकसभा के इलेक्शन आने वाले हैं, सत्रहवीं लोकसभा हमें चुननी है। तो दो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं और एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है। तो एक इलेक्शन कमिश्नर की वैकेंसी खाली थी जिस पे अपॉइंटमेंट हुआ है सुशील चंद्रा जी का। तो ये थे फ्रेंड्स आज के current affairs daily news analysis. I hope आपको मदद मिल जाएगी इनसे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिए अगर आपने यहाँ तक देखा है, इससे बड़ी मदद मिलती है। आपका क्या जा रहा है, एक ही बटन दबानी है। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। अपने कमेंट्स के थ्रू मुझे बता सकते हैं आपको क्या डाउट है। पढ़ते रहिए फ्रेंड्स, टेक केयर।